कि आफी अट्रैक्टि लगता है बच्चों को इसमें म्यागी नूडल का इक फाइदा यह है कि इसमें जितना घाया ठीक है बाकी हमें से रख सकते हैं कैसे हैं आप सब कॉमेंट करके चुरू बताएगा तो आज की वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ कीचन के कुछ ऐसे प्रोडेक्ट जो मुझे परसनली पसंद है तो ज्यादा मैं देर नहीं करूंगी हमारा जो फर्स्ट प्रोडेक्ट है वो है यह फूड बास्केट यह स्टेलने स्टील की है और प्रांट है इसका लक्षमी चोटे बड़े सभी साइज में यह अविलेबल है ओनलाइन या लोकल मार्केट कहीं भी आप साज करेंगे तो यह असानी से मिल जाएगी ऐसा नहीं है कि इस प्रांट को मैं प्रमोट कर रहे हूं यह पसंद लिए आप लिए तक वैसी की वैसी ही है और सेकंड जो मेरा प्रोडेक्ट है वो है यह कुलर्ड इस पर जो पेंटिंग कीई है वह बर्ली आप पेंटिंग है जो मुझे काफी पसंद है और काफी सम्में से मैं इसे सर्च कर दी थी फाइनली मुझे यह मिला और अभी यह न्यू ह किया देखते हैं इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस कैसे रहता है और दिखने में काफी खूसूत है ट्रेडिशनल लुक देता है और यह छे का सेट है इसका कलर देखिए आप और मेरा जो नेक्स प्रोडेक्ट है वो है यह सीरेमिक बाउल जो की लीड के साथ है लर और डिजाइन आप देखिए काफी खूसूरत है इसका एक फाइदा यह है कि जितना हमने खाया ठीक है नहीं तो लीड लगा कर आप इसे रख सकते हैं बच्चों को इसमें मैगी नू से आपको मिल जाएंगे यह बाउल सीरेमिक है तो हमारे हैल्प के लिए भी कोई हामफुल नहीं है और यह कोई ग्यास दाता है तो इसमें हम नूडल्स मैगी डाल कर सब कर सकते हैं काफी अट्रक्टिव लगते हैं अब सेकेंड जो बाउल है यह भी सेम डिजाइन का है जो नेक्स प्रोडेक्ट है वो है यह हांडी शेप में बाउल यह भी सेरेमिक क्या है और यह बाउल मुझे पसनली काफी पसंद है मैं इसमें रखती हूं अचार चतनी अचार चतनी रखकर आप इसे डाइनी टेबल पर रख सकते हैं काफी अट्रेक्टी लगता है काफी तो खेर मज़ा आता ही है यह भी आपको लोकल मार्के से असाने से मिल जाएंगे वैसे तो ग्लास यह सीरेमिक के जितने भी प्रोडेक्ट है मैं लोकल मार्केट से ही लेते हूं एक तो ओनलाइन मंगवाने से तूटने का डर रहता है दूसरा मुझे ज्यादा इसका एक्स् समर सीजिन है तो यह ग्लास काफी यूसमे आते हैं से में दिखाती हूं और यह देखिमें समर दैखने काफी दितितल एक्टिव लगता है तो यह भी खेर सेट हैयो और तो इसका ब्रांड है लेजर मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि मैं किसी भी ब्रांड का प्रमोशन नहीं करी यह मुझे परसनली पसंद है इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको इन प्रोडेक्ट का आइडियाज हो जाए तो नेक्स्ट जो मेरा प्रोडेक्ट है वो है जोइल गलास ये भी लेजड ब्रांड के है ये देखें इनके साइज काफि खूब शूरत है जोच समर सीजन है तो ये भी काफिilla चेंस आते हैं काफिये अट्रैक्टर्य लगते है काफिर खूब शुब बपाटत लगते हैं ये भी छेक है मेरा जो नेक्स प्रोडेक्ट है वो है ये कोफी मग ये देखिए काफी खूबसूरत है ज्यादा तर मेरा कोफी मग होते हैं जो दो का ही सेट लेना पसंद करती हूँ क्योंकि इसमें जो कलर है डिजाइन है चेंज होते रहते हैं तो ये कलर भी इसका देखिए काफी खूबसूरत है ग्रे में है ग्रे और वाइट कलर में हैं काफी खूबसूरत इसका डिजाइन है यह भी दो कर सेट है और मेरा जो नेक्स प्रोडेक्ट है वो है यह बाउल मल्टी पर्पर्पस यह बाउल है इसे आप फ्रीज में भी रश सकते हैं गरम-गरम डाल डाल सकते हैं सबजी डाल सकते हैं दाल डाल कर फ्रीज में रख सकते हैं फ्रीज से निकाल कर इसे माइक्रोवेब में रख सकते हैं माइक्रोवेब में इसमें खाना भी गरम कर सकते हैं काफी सालों से यह मेरे पास है एजी टू क्लीन है किसी परकार का कोई इस पर स्टेन नहीं आता और एक है मेरे पास यह है इसमें हम काफी लोगों का एक साथ खाना गर्म कर सकते हैं सेफ है इजी टू क्लीन है किसी प्रकार का कोई स्टेन नहीं आता सालों साल इसकी चमक वैसी ही पनीरत और एक है यह वाले गिलास सिंपल सोबर डिजाइन है तो यह थे समर स्पेशल कुछ मेरे किचन के प्रोडेक्ट इन में से कुछ मैंने न्यू लिए हैं कुछ मेरे पास पहले से ही थे और यह असाने से आपको लोकल मार्केट से मिल जाएंगे यदि ब्रान के नाम से आप सर्ज करेंगे तो आपको लोकल मार्केट या ओनलाइन कहीं भी यह प्रोडेक्ट मिल जाएंगे कॉमेंट करके जूरू बताइएगा कि आपको इन में से सबसे अच्छा कौन सा प्रोडेक्ट लगा है और वीडियो अच्छी लगी है तो से लाइक को शेयर चुरू किजिए तो मिलेंगे मेरी नेक्स टोपी के साथ थैंक्स फुर वाचिंग